अब बात करेंगे महाराष्ट्र के पुणे शहर के कुख्यात gangster sharad mohol के, जिसकी कथित तौर पर उसके ही गिरोह के कुछ सदस्यों ने शुक्रवार के दोपहर गोली मारकर हत्या कर दी। वहीं पुलिस ने पुणे सतारा रोड पर एक वाहन से आठ संदिग्धों को गिरफ्तार किया है और उनके पास से तीन पिस्तौल, तीन मैगजीन और पांच राउंड गोलियां जब्त की गई है। दोपहर करीब डेढ़ बजे कोथरूड के सुतारदरा इलाके में तीन से चार हमलावरों ने मोहोल पर काफी नजदीक से गोलियां चला दी। पुलिस के मुताबिक एक गोली उसकी छाती पर मारी गई, जबकि और दो गोलियां दाहिने कंधे में लगी। घायल गैंगस्टर की कोथरूड के एक निजी अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। मोहोल पर हत्या और डकैती समेत कई मामले दर्ज थे। वे यहाँ यरवदा जेल के अंदर इंडियन मुजाहिदीन के संदिग्ध सदस्य मोहम्मद कतिल सिद्दीकी की हत्या से संबंधित मामले में आरोपी था, लेकिन उसे बरी कर दिया गया था। अधिकारी ने कहा कि उसके गिरोह के भीतर जमीन और पैसों को लेकर विवाद छिड़ा हुआ था और यही उसकी मौत का कारण हो सकता है। वहीं पत्रकारों से बात करते हुए महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और गृह मंत्री devendra fadnavis ने कहा कि ये कोई गैंगवार नहीं था, क्योंकि मोहोल को उसके ही सहयोगियों ने मार डाला। उन्होंने कहा, चूंकि हमारी सरकार जानती है कि ऐसे कुख्यात तत्वों से कैसे निपटना है, इसलिए कोई भी गैंगवार में शामिल होने की हिम्मत नहीं करता। पुलिस अधिकारी ने बताया कि जांच के तहत नौ टीमें गठित की गई है। मोहोल और उसके गुर्गे आलोक भाजपे मोहोल और उसके गुर्गे आलोक भालेराव पर जून 2012 में इंडियन मुजाहिदीन के संदिग्ध सदस्य और आतंकी मामले के संदिग्ध कतिल सिद्दीकी की यरवदा जेल में गला घोंटकर हत्या करने का आरोप लगाया गया था। मोहोल और भालेराव दोनों को जून 2019 में पुणे की एक कोर्ट ने बरी कर दिया था। जनवरी 2010 में गैंगस्टर किशोर की हत्या में शरद मोहोल को मुख्य आरोपी बनाया गया था। दत्तावाड़ी पुलिस स्टेशन में दर्ज इस हत्या के मामले में अदालत ने शरद मोहोल और छह सहयोगियों को दोषी ठहराते हुए आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। शरद मोहोल ने सजा के खिलाफ हाईकोर्ट का रुख किया था और 2021 में हाईकोर्ट ने जमानत दे दी थी।